आप सबको मेरा नमस्ते ये जो सेशन है उसमें हम लोग ने तूरू टॉडल रखे हुए है एक तो है नवजार जो शिशू है उसको कैसे समालना है कैसे उसके देखबाल करनी है और जो दूसरा टूटॉडल है उसमें हम लोग ने दिखाया है कि बचे को कैसे नहलाना है तो पहले टूटॉडल में तो हमने सिखाया हुआ है कि कैसे हाथ दोना है कैसे बचे को पकड़ना है कैसे बचे को उसका जो नापी है कैसे चेंज करना है कभी उसको नहलाना है, जनम के बाद कभी नहलाना है दूसरा एक बहुत important बहुत की चीज हमने बताई हुई है कि बच्चे को जबी भी आप कैसे उसको सुलाना है तो उसको पीट पे सुलाना बहुत ही important है आपको पेट पे नहीं रखना है, उसको पेट पेश उलाना है क्या कारण है उसका कि जो बच्चे पेट पेश होते हैं उसको there is something called SIDS, Sudden Infant Death Syndrome Sudden Infant Death Syndrome मतलब क्या होता है कि कभी-कभी बच्चे नीद में ही उनकी बृत्य हो जाती है उसको हम लोग SIDS बोलते हैं हम लोगों को पता नहीं होता है कि क्या होआ, क्या होआ रात में कैसे बच्चा मतलब उठता ही नहीं है सुबर में तो उसकी जो मात्रा है वो अगर बच्चे को पीट पेश उलाया तो यह SIDS की मात्रा कम हो जाती है कि बच्चे को कैसे नहलाना है तो मतलब जैसे अलग-अलग तरह की जो क्लाइमिट होती है कभी ठंड होती है, कभी गर्मी होती है कभी बच्चे को वो लोग बाथ टब में नहलाते हैं कभी वो पैर पे बच्चे को रखके नहलाते हैं तो ये सारी अलग-अलग जो चीज़े हम लोग ने बताई हुई है, कितना पानी का टेंपरेचर कितना होना चाहिए, कैसे बचे को प्रोटेक्ट करना है, गर्मी से, ठंड से, ठीक है, तो ये दोनों टुटरियल आप देखे और सारी जो इंफोर्मेशन है आपको मदर को बता जालें, गर्मनाल की देख बाल करना, नवजात को खिलाना और डकार दिलवाना, लंगोट और उसकी वज़े से त्वचा पर होने वाले लाल रंग के दाने होना और नवजात शिशु की सोने की आदतें, नवजात के जनम पर पूरा परिवार खुश हो जाता है और हर कोई शिशु को देखना और उसे उठाना चाहता है, इसलिए ये ज़रूरी है कि शिशु को उठाने से पहले कुछ नियमों का पालन किया जाए, नवजात की रोग प्रतिरोदक शक्ती मजबूत नहीं होती, इस वज़े से उसे इन्फेक्शन का खत्रा रहता है, शिशु को इन्फेक्शन से बचाने के लिए ये ज़रूरी है कि उसे पकड़ने या उठाने वाले के हाथ हमेशा साफ हों, शिशु को उठाने से पहले हाथ, साबुन और पानी से अच्छे से धोएं और साफ कपड़े पर सुखाएं, अब सीखेंगे पहली बात जो है, शिशु को कैसे उठाएं? सहारा देते हुए उठाकर बिठाएं, या फिर हलके से उसके कान को चुएं, हमेशा याद रखें कि नवजा शिशु बहुत नाजुक होते हैं, शिशु को संभालने से पहले याद रखें कि वो किसी भी तरह के खेल के लिए तैयार नहीं हैं, इसलिए उसे घुटने पर रखकर ना हिलाएं और ना ही हवा में फैंक कर पकड़ें, कभी भी खेलते हुए या फिर गुस्से में उसे जोर के ना हिलाएं, उसकी गर्दन को अचानक से ना हिलाएं, इन सब से अंधुरूनी चोटे लग सकती हैं, अब हम घर पर गर्बनाल की देख भाल करना सीखेंगे, मा की कोख में गर्बनाल ही शिशु को जिन्दा रखता है, पर पैदा होने के बाद गर्बनाल की जरूरत नहीं होती, पैदा होने के कुछ मिंटों में ही जब गर्बनाल धड़कना बंध हो जाए, तो उस पर गांठ मार दें, जब तक शिशु घर जाने लायक होता है, तब तक गर्बनाल सूप कर सिकुडने लगता है, फिर वो एक दो हफ़तों में गिर जाता है, पर याद रखें, गर्बनाल में से शिशु के शरीर में इंफेक्शन आ सकता है, इसलिए इसका ध्यान रखना ज़रूरी है, कैसे? गर्बनाल को हवा लगा कर सूखा रखें, गर्बनाल के गिरने तक शरीर को गीले कपड़े से पहुंचें, गर्बनाल को शिशु के लंगोट के बाहर रखें, या फिर मोड कर लंगोट के किनारे के अंदर रखें, शिशु को स्वास्त सेवक को जरूर दिखाएं, अगर गर्बनाल के एक तरफ से खून निकले, या त्वचा से खून निकले, पीक पड़ जाए, या सूजन, या फिर त्वचा लाल हो जाए, या आपको लगें कि शिशु को नाभी के आसपस दर्द हो रहा हो, और यदि शिशु के एक महीना पूरे होने पर भी गर्बनाल ना गिरे, कभी ऐसा भी हो सकता है कि गर्बनाल गिरने वाला हो तब या फिर गिरने के बाद थोड़ा सा खून निकले, पर ये जल्दी जाता है। पहले छे महीने सिरफ मा का दूध ही देना चाहिए। इसके अलावा मा को शिशु के नंगे शरीर को अपने नंगे शरीर के साथ रखना चाहिए और शिशु के भूके होने के संकेतों को देखना चाहिए। ये सभी बाते इसी श्रिंकला के अन्य टुटोरियल में बताई ग अगर एक स्वस्थ या फिर समय से पहले पैदा हुए शिशु को स्तन पान में दिल्चस्पी ना हो तो मा को डॉक्टर या स्वास सेविका से मिलना चाहिए स्तन पान करते हुए शिशु हवा भी निगल लेते हैं जिस से वे चिर्चिरे हो जाते हैं ऐसा ना हो इसके लिए हर स्तन पान के बाद शिशु को डकार दिल्वाएं ये इसी श्रिंखला के एक अन्य टुटॉरियल में बताया गया है अगला है लंगोट के बारे में जब भी शिशु पिशाब या मल करें तो उसे पीठ पर लिटा कर गंदी लंगोट को निकाल लें पानी और मुलायम कपड़े से उसके गुप्त अंगों को साफ करें इन जगहों पर साबुन ना लगाएं अगर शिशु लड़की होत तो हमेशा आगे से पीछे की तरफ साफ करें इस से पिशाब के इंफेक्शन से बचाव होगा लंगोट बदलने से पहले और बाद में मा या फिर शिशु को संभालने वाले को हाथ अच्छे से धोने चाहिए कभी ऐसा भी हो सकता है कि लंगोट की वज़े से शिशु की तवचा लाल या उस पर दाने हो जाएं ऐसा होना आम है कि तवचा लाल हो जाए और दाने भी हों ये कुछ दिनों में गरम पानी से नहाने पर और कुछ खास क्रीम लगाने पर और फिर कभी-कभी बिना लंगोट पहनने पर ठीक हो जाता है शिशु की तवच्चा नाजुक होती है गीली लंगोट से उसको तकलीफ होती है और तवच्चा लाल और उस पर फिर दाने भी हो जाते हैं इन सबसे बचने के लिए शिशु की लंगोट हर पिशाब या मल के बाद बदलनी चाहिए फिर उसके गुप्त अंगों को पानी और मुलायम कपड़े से साफ करें बाजार में मिलने वाले गीले कपड़े या पेपर से नहीं जिससे शिशु को तकलीफ हो सकती है एक मोटी परत लंगोट की तकलीफ से बचाने वाली क्रीम की भी लगा सकते हैं क्रीम जिसमें जिंक ओक्साइड हो वो नमी को दूर रखता है शिशु की लंगोट बिना रंग और खुश्बू वाले साबून से धोएं और दिन में कुछ वक्त शिशु को लंगोट ना पहनाएं इससे त्वचा को हवा लगेगी अगर तीन दिन से ज़ादा त्वचा को तकलीव हो या फिर हालत ज़ादा बिगड़े तो डॉक्टर को दिखाएं ये फफून्दी का इंफेक्शन हो सकता है जिसमें दवा लेनी पड़ती है आखरी में हम बात करेंगे शिशु के सोने की आदतों की एक दिन में शिशु 14-16 घंटे तक सो सकते हैं नवजात एक ही बार में 2-4 घंटे सोते हैं काफी नवजात शिशु के लिए दिन और रात में कोई फरक नहीं होता वे रात को जाकते हैं और पूरा दिन सोते हैं ताकि शिशु रात को अच्छे से सो पाएं ऐसा कुछ न करें कि उनकी नींद खराब हो जैसे कि कमरे की रोशनी एकदम कम करके रखें और दिन में उन्हें जगा कर रखें उनके साथ खेलें और बातचीत करें मा या शिशु की देखबाल करने वाले को याद रखना चाहिए कि शिशु हमेशा अपनी पीठ पर सोए इससे अचानक से होने वाली मौत से शिशु बचेगा सोते हुए बाकी की साथानिया जो बरतनी चाहिए वे हैं उनके पालने में कंबल, रजाई, मेमने की खाल, रूई से भरे खिलोने और तक ये ना रखें इन सबसे शिशु का दम घुट सकता है याद से हर रात को शिशु के सर की स्थिथी बदलें पहले दाएं, फिर बाएं, फिर दाएं और ऐसे हर रोज बदलें इससे शिशु का सर एक तरफ से चप्टा नहीं होगा नवजाद शिशु की देखबाल की जरूरी बातों का यह स्पोकन टुटॉरियल यहीं समापत होता है IIT Bombay से मैं बैला टोनी आपसे विदा लेती हूँ, हम से जुडने के लिए धन्यवाद नवजाद शिशु को नहलाने के तरीके के स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे मा या शिशु का ख्याल रखने वाले के लिए शिशु को नहलाने से पहले और नहलाने के दोरान की कुछ सुरक्षा टिपनिया शिशु को पहली बार कब नहलाया जाए, गीले कपड़े से उसके शरीर को कैसे पहुंचा जाए रोज का नहलाना, पारंपरिक तरीके से नहलाना, पहाडों या ठंडे इलाके के शिशु को नहलाना और क्रिडल कैप पहली बार जब हम माबाब बनते हैं तो हम सब को शिशु को नहलाने की चिंता रहती है शिशु को बहुत ध्यान से नहलाना चाहिए एक भी गलत कदम शिशु को हानी पहुँचा सकता है हम सबसे पहले शिशु को नहलाने से पहले की सुरक्षा टिपनिया जानेंगे जैसे की मा या खयाल रखने वाले के नाखुन हमेशा कटे होने चाहिए उन्हें अंगुठीक चूडिया या घड़ी नहीं पहननी चाहिए क्यूंकि इन से शिशु को चोट लग सकती है तो शिशु को पहली बार कब नहलाना चाहिए? प्रसव के 48 घंटों के बाद मा शिशु का शरीर गीले कपड़े से पहुन सकती है याद रखें जब तक गर्बनाल गिर न जाए तब तक गीले कपड़े से ही शिशु का शरीर पहुन्चे गर्बनाल के गिरने के बाद मा या परिवार का सद शिशु को रोज नहला सकता है पर अगर शिशु का जनम से ही वजन कम हो तो जब तक वजन दो किलो तक ना हो जाए तब तक गीले कपड़े से ही शरीर को पहुंचे चलिए देखते हैं कि गीले कपड़े से शिशु का शरीर कैसे पहुंचा जाए शुरू करने से पहले याद से कमरे की सभी खिड़कियां बंद कर लें ताकि कमरा गरम रहे एक मुलायम साफ सूखा कपड़ा तैयार रखे शिशु को एक सुरक्षित चप्टी जगा पर रखे फर्ष सबसे सुरक्षित जगा होती है शिशु को उँची जगा पर कभी न रखे नहाने का पानी 37 डिग्री सेल्सिय से जादा नहीं होना चाहिए पानी का तापमान मा को अपनी कोहनी से या कलाई पर जांचनी चाहिए और नहलाते हुए शरीर को साफ करने के लिए पहले साबून का पानी इस्तिमाल करें साबून का पानी बनाने के लिए हमेशा हलका बिना खुष्बू और रंग का साबून या खास शिशु को नहलाने का साबून इस्तिमाल करें पिर साबून उतारने के लिए साफ पानी लें अब छोटे मुलायम कपड़े को पानी में भिगोए और निचोड़े फिर शिशु की आँखें अंदर से बाहर की तरफ साफ करें पर उसी कपड़े से शरीर के बाकी भाग साफ ना करें एक अलग ताजे मुलायम कपड़े से शरीर के बाकी भाग साफ करें शरीर के सिल्वट पढ़ने वाले अंग जैसे बगले, कान के पीछे, गर्दन के आसपास, हातों और पैरों की उंगलियां और गुप्त अंग भी साफ करें अब हम बात करेंगे रोज के नहलाने की याद से स्वस्त शिशु जिनका गर्ब नाल गिर चुका है उन्हें रोज नहलाएं रोज के नहाने के लिए अगर आपको बड़ा टब इस्तेमाल करना हो तो उसके अंदर दो इंच तक साबुन का पानी भरें इसे बनाने के लिए एक हल्का बिना रंग या खुश्बु का साबुन लें और एक अलग टब में ताजा पानी रखें फिर कोहनी से दोनों टबों के पानी का तापमान देखें तापमान सही हो तो ध्यान से और धीरे से शिशु को साबुन के पानी वाले टब में रखें और हमेशा उसके सर को सहारा दें शिशु के टब में बैटने के बाद टब में पानी ना भरें सबसे पहले शिशु का सर एक बिना रंग और खुश्बू वाले साबुन या शैंपू से साफ करें फिर हलके हाथ से ताजे पानी के साथ साबुन निकालें और फिर शरीर पर सिल्वट पढ़ने वाले अंग और गुपत अंग भी साफ करें जहां सबसे ज़ादा मैल होती है आखिरकार हलके से पूरे शरीर को ताजे पानी से धोएं पर अगर मा को या शिशु के खयाल रखने वाले को पारंपरिक तरीके से नहलाना हो तो फर्श पर बैट कर अपनी टांगों को खोलें फिर शिशु को टांगों पर रखें शिशु का सर मा के पैरों की तरफ और शिशु के पैर मा के पेट की तरफ होने चाहिए अब शिशु नहलाने के लिए सही स्थिति में है नहलाने के बाद तुरंट शिशु को साफ मुलायम तॉले से पहुंचे जैसे पहले बताया है, शरीर के सिल्वटों वाले भाग को भी पहुंचें पाउडर ना लगाएं, खास शिशु वाला पाउडर भी नहीं पाउडर से नवजात को सांस लेने में तकलीफ हो सकती है आँखों में सुर्मा और काजल भी ना लगाएं इससे शिशु के अंदर सीसे का जहर फैल सकता है और उसे इनफेक्शन भी हो सकता है अब देखेंगे पहाडों और ठंडे इलाकों में रहने वाले शिशु की देखरेख इन्हें गर्भ नाल ना गिरने तक रोज गीले कपड़े से ही पहुंचें पर शरीर सुखाने के बाद तुरंद मा या खयाल रखने वाले के बिना कपड़े पहने हुए शरीर के साथ बिना कपड़े पहने शिशु को रखें इससे शिशु के शरीर का तापमान कम होने से बचेगा याद रहे हफते में दो बार ही शैंपू करें नहीं तो सर पर खुशकी हो जाएगी कभी कभी नवजात के सर की चमड़ी पपड़ी वाले धब्बे या मचली की चमड़ी जैसी हो सकती है इसे cradle cap कहते हैं ये धब्बे लाल भी हो सकते हैं cradle cap की चिंता ना करें ये अपने आप ठीक हो जाएगा इसे इलाज की ज़रूरत नहीं होती, खास शिशु के सर पे लगाने वाला तेल इस पपड़ी को मुलायम कर सकता है, पर पपड़ी पर थोड़ा ही तेल मलें ज़्यादा तेल से हालत खराब हो सकती है, फिर दो से तीन घंटो बाद हलके शैंपू जिससे आंसू ना निकले उससे शिशु का सर धोएं और एक घंटे बाद हलके से मुलायम कंगी से बाल बनाएं पपड़ी को कभी भी ना खीचें, नहीं तो शिशु को चोट लग सकती है, या फिर इनफेक्शन भी हो सकता है शिशु को नहलाने के तरीके का ये स्पोकन टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ, हम से जुणने के लिए धन्यवाद प्रुटोरियल यहीं समाप्त है